हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 10.4 का क्लास नाइन्थ की मैथ से लिया गया है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए, ठीक है। साथ ही साथ मैं आई के आइकन में वीडियोस की PLAYLIST की LINK दे दूंगा, आप वहां पर जा करके मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हैं। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है two circles of radii 5 centimeter and 3 centimeter intersect at two points and the distance between their centers is 4 centimeter. Find the length of the common chord. ठीक है, यहाँ पर कॉमन कॉर्ड की लेंथ बतानी है। कॉर्ड का मतलब होता है हिंदी में जीवा। तो इस क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि कॉमन कॉर्ड की लेंथ कितनी होगी। कॉमन कॉर्ड हमारे पास PQ है और इसकी लेंथ हमें बतानी है, PQ की लेंथ कितनी होगी। यहाँ पर आप देख रहे हो एक सर्किल है, फिर दूसरा सर्किल है। यहाँ पर क्या है कि ये दोनों सर्किल एक दूसरे को टू कॉमन पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि टू पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। पहला पॉइंट P है जिस पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, दूसरा पॉइंट Q है जिस पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो इसलिए ये दोनों पॉइंट क्या हुए, कॉमन पॉइंट हुए। अब PQ यहाँ पर क्या है, कॉर्ड है। PQ क्या है, कॉर्ड है। और ये जो छोटा सर्किल है इसका जो सेंटर है इसी कॉमन कॉर्ड पे लाई कर रहा है। अगर आप कंपास और स्केल प्रोटेक्टर के हेल्प से इसको बनाएंगे तो आपको बिल्कुल ऐसा ही मिलेगा। ये वाली जो सेंटर, पहले वाले जो सर्किल का सेंटर है वो O है। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि जो बड़े वाले सर्किल का रेडियस है वो 5 सेंटीमीटर है और जो छोटे वाले सर्किल का रेडियस है वो 3 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि भाई देखो ये जो PQ है उसकी लेंथ कितनी होगी। अब ऐसा कोई कॉमन पॉइंट होता है जहां पर एक सर्किल दूसरे सर्किल को इंटरसेक्ट करता है तो यहाँ पर एक थ्योरम लगती है, वो लगेगी थ्योरम 10.4। कौन सी लगेगी? थ्योरम 10.4। उसमें ये कहा गया है कि अगर कोई भी सर्किल है वो सेंटर से कॉर्ड पर डाला जा रहा है और परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रहा है, क्या कर रहा है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रहा है, तो ये जो लेंथ होगी ए पी की और ए क्यू की इक्वल होगी। कौन सी? यहाँ पर A P equal to A Q, यानी कि कॉर्ड जो पी क्यू है वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगी। क्लियर? और जो एंगल बनेगा ओ ए पी वो 90 डिग्री बनेगा, क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब ही यही होता है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है, लाइन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगी, जो मिड पॉइंट होगा जहां से लाइन डिवाइड होगी वहां पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, राइट एंगल बनेगा, उसे परपेंडिकुलर कहते हैं। ये बातें समझ में आ गई? तो चलो फिर क्वेश्चन को करते हैं। Solution by using theorem 10.4, the line joining the centers is perpendicular Bisector of the common chord. यहाँ पर क्या कहा गया है, जो लाइन है जो सेंटर से ज्वाइन हो रही है वो अगर, अ, कॉमन कॉर्ड पे पड़ रही है तो कॉमन कॉर्ड क्या होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा। परपेंडिकुलर मीन्स होता है 90 डिग्री, बाइसेक्टर मीन्स होता है आधा आधा, हाफ हाफ, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा कॉर्ड पी क्यू है या हमारी लाइन ओ ए है जो कॉर्ड पर पड़ रही है और ये सेंटर को ज्वाइन कर रही है। तो ये ओ ए लाइन पी क्यू को हाफ हाफ में डिवाइड करेगी, ये इसका मिड पॉइंट होगा और मिड पॉइंट पर ये 90 डिग्री बनाएगा। क्या बनाएगा, 90 डिग्री बनाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके रेडियस को ऐसे ज्वाइन कर देंगे तो ये हमें एक ट्रायंगल मिल जाएगा। और ट्रायंगल कौन सा मिलेगा, ओ ए पी मिल जाएगा और इसी प्रकार से नीचे ओ ए क्यू मिल जाएगा। पर हमें दोनों की कोई ज़रूरत नहीं है, हम किसी एक में लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लगाएंगे ऊपर वाले में, ओ ए पी वाले में। किस में लगाएंगे, ओ ए पी वाले में। In triangle O A P angle A is equal to 90 degree, then by using Pythagoras theorem, अब यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करेंगे इस ट्रायंगल में ओ ए पी में। तो मैं ओ ए पी को थोड़ा अलग से बना देता हूँ। तो ये है हमारा triangle O A P, O A P. यहाँ पर हमें जो बड़ा वाला सर्किल है उसका रेडियस दिया गया है 5। ये हमारा ओ पी जो है वो बड़े वाले सर्किल का रेडियस है जिसकी वैल्यू 5 दिया गया है। और ये जो ओ और ए पॉइंट है ये दोनों सर्किल के बीच की डिस्टेंस है जो हमें दिया गया है 4 सेंटीमीटर। हमें यहाँ पर फाइंड करना है ए पी। क्या फाइंड करना है, ए पी फाइंड करना है। तो यहाँ पर लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम कहता है हाइपोटेनियस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारे पास हाइपोटेनियस जो होता है वो 90 डिग्री के सामने होता है, यानी कि O P, O P square square is equal to A P square plus O A square. Okay, जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो ओ पी की वैल्यू 5 है, 5 का स्क्वायर, ए पी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है और ओ ए की वैल्यू है 4 स्क्वायर। तो ये 5 स्क्वायर 25 हो जाएगा, ए पी स्क्वायर हमें फाइंड करना है, 4 स्क्वायर 16 हो जाएगा। ये इसको इधर लाके माइनस करेंगे तो हो जाएगा A P square is equal to 25 minus 16। तो ए पी इज इक्वल टू हो जाएगा 9, और यहाँ से जब हम इस साइड से स्क्वायर को रिमूव करेंगे तो इधर आ जाएगा स्क्वायर रूट, और ए पी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 3। कितना आ जाएगा, 3 सेंटीमीटर। यूनिट हमारा सेंटीमीटर में चल रहा है। तो अभी ये हमारा आंसर नहीं हुआ, यहाँ तक हमने सिर्फ और सिर्फ ए पी की वैल्यू फाइंड की है। हमें तो यहाँ पर कॉमन कार्ड पी क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है, अभी तक हमने सिर्फ और सिर्फ ए पी की वैल्यू फाइंड किया है। तो आप ध्यान से देखोगे जो ए पी है वही ए क्यू है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। Now For length of common chord, तो यहाँ पर देखिए कॉमन कॉर्ड की जो लेंथ हो जाएगी वो हो जाएगी टू इंटू ए पी। अब मैं समझा देता हूँ ये क्यों होगी। देखो जो पी क्यू है वह A P plus A Q के इक्वल है, मतलब इसको और इसको ऐड करेंगे। लेकिन आपको पता है कि दोनों जब बराबर ही है तो आप किसी को भी दो बार रख दो। जैसे कि ए पी इक्वल है ए क्यू के, तो मैं यहाँ पर ए पी प्लस ए पी रख दे रहा हूँ, तो ये आ जाएगा टू ए पी। तो वो चीज़ आपको माइंड में समझना है, बार बार यहाँ पे राइट करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखो जब वैल्यू पुट करेंगे टू इंटू थ्री तो ये हो जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। तो हमारी कॉमन कॉर्ड की लेंथ कितनी आ जाएगी, सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगी। So the length of common chord is 6 centimetre. Okay, this will be our answer. यह हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। आप इसको राइट डाउन कर लें या फिर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। आशा करता हूँ आपको video में कुछ समझ में आया होगा, ये video आपके लिए हेल्पफुल हुआ है। अगर video समझ में आया है, हेल्पफुल हुआ है, तो video को लाइक किए बगैर मत जाइए, दोस्तों को भी शेयर कर लीजिए और चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय।